जय हिंद दोस्तों, ALL INDIANJOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। आज हम बात करेंगे वेस्ट बंगाल पुलिस एसआई, ठीक है, जो एसआई की भर्ती निकल चुकी है 2021 के नोटिफिकेशन के अनुसार, इसी के रिगार्डिंग हम बात करेंगे। तो अगर आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो के नीचे लाल बटन में लिखा आप सब्सक्राइब जरूर दबा दें और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबा दें, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। एक एक चीज़ आपको डिटेल्स की ओर बताएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दे और साथ ही चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दे। अगर आपको वीडियो क्यों अच्छा नहीं लग रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड, जैसे कि अब आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा, ये वेस्ट बंगाल के ऑफिशियल साइट से जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, इसी के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर जाइए, जो टेलीग्राम ग्रुप चलता है ALL INDIANJOBS से, आप टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा। जैसे मैं आपको दिखला देता हूँ किस प्रकार आपको ज्वाइन करना है। जैसे ही आपने अपना टेलीग्राम ओपन करिएगा तो सर्च बार में आकर आपको, जैसे यहाँ सर्च बार आपको दिख रहा होगा, यहाँ सर्च बार में आकर आकर सर्च करना होगा ALL INDIANJOBS. तो ठीक है, तो जैसे ही सर्च करिएगा तो ऊपर ही आपका आ जाएगा। इसको आकर आपको ज्वाइन करना होगा। देखिए, पर डे स्टूडेंट ज्वाइन करते जा रहे हैं। आपको जो चीज़ का अपडेट यहाँ चाहिए आपको पीडीएफ यहाँ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। जैसे अभी फ़िलहाल सीआरपीएफ का जो पीडीएफ यहाँ सेंड कर दिया गया है जस्ट सात बज के बीस मिनट में। तो इसी के रिगार्डिंग हम एक एक चीज़ आपको यहाँ पीडीएफ भेजते रहेंगे। आप मैसेज करिए, मैं आपको हर एक चीज़ का अपडेट यहाँ करता रहूँगा। तो फ्रेंड, अब हम बात करेंगे इसी के डिटेल्स में। तो अब सबसे पहले आप कुछ पोस्ट के बारे में बात कर ले, ठीक है। टोटल पोस्ट कितना है, एक हज़ार अठासी पोस्ट है, जिसमें आपको पांच पोस्टों पर आपको पांच सीरीज में भर्ती होगी। Other, general, sir general candidate, ST candidate, OBC candidate, OBC A B, यानी ठीक है, आपको पांच कैटेगरी में आपको भर्ती लिया जाएगा। पांच कैटेगरी के टोटल पोस्ट, जैसे अगर आप जनरल कैंडिडेट है पाँच सौ छियानवे, दो सौ चालीस, पैंसठ, एक सौ दस और लास्ट में सेवेंटी सेवन, ठीक है। टोटल पोस्ट आपको एक हज़ार अठासी पोस्ट है, ठीक है। एक एक चीज़ आपको यहाँ हम क्लियर करते आए। तो, तो हम एक चीज़ आपको और यहाँ क्लियर कर दे, अगर आप वेस्ट बंगाल से हैं तो आपके लिए तो ये जिस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को फिल करिएगा तो आपको बेनिफिट मिलेगा जो मिलता है। और अगर आप किसी और राज्य से बिलोंग करते हैं, यूपी, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, ठीक है, वहाँ से बिलोंग करते हैं तो जनरल कैटेगरी में आपका सिलेक्शन होगा। तो ये आप ऊपर वाले के लिए रहेंगे। अब और आगे आइए एक एक चीज़ की ओर। अब एज बात कर लेते हैं। एज अगर आप वहाँ से वेस्ट बंगाल से जनरल कैंडिडेट है तो बीस से सत्ताईस वर्ष की एज आपको बीच होना चाहिए।
अगर आप किसी और राज्य से भी हैं तो 20 से 27 ही आपका एज होना चाहिए। अगर आप ओबीसी हैं तो इसमें तीन साल छूट मिल जाएगा, ठीक है, ऐड हो जाएगा तो तीस साल हो जाएगा। और एस सी एस टी कैंडिडेट है तो पाँच साल छूट मिल जाएगा। आगे चलते हैं, जैसे आगे आएंगे तो आपको फिर हाइट और चेस्ट और वेट की बात कर लेते हैं, जिसमें आपको हाइट अगर आप 170 सॉरी 67 सेंटीमीटर आपको चाहिए और चेस्ट 79 से आपको 5 सेंटीमीटर फुलाना है सब इंस्पेक्टर के लिए, ठीक है। सब इंस्पेक्टर के लिए आपको फिर आपको यहाँ सेवेंटी, वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री से लेकर आपको चाहिए हाइट, और अगर चेस्ट आपका पूछा जाए तो आपको आ जाइए 86 होना चाहिए नॉर्मल, और 5 सेंटीमीटर फुलाकर 60 केजी आपका वेट होना अनिवार्य है। और आगे क्यों चलते हैं, B number lady sub inspector के लिए, ठीक है, जो यहाँ आइए, इनका लिए आपको 160 सेंटीमीटर हाइट होना अनिवार्य है, ठीक, और इनका वेट 48 केजी होना अनिवार्य है। तो ये हाइट और चेस्ट के हम बारे में बात कर लिए, इसकी फुल डिटेल हम आइए अब दूसरे साइड से चलकर देखते हैं। तो अब हम यहाँ से बात करेंगे एक एक चीज़ डिटेल्स की ओर, ठीक है। ये फॉर्म आपका अप्लाई 22/1/2021 से स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपने इसकी फॉर्म को फिल किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन जरूर दबा दे, इससे हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। अब यहाँ हम बात करेंगे इस पोस्ट के लिए, तो टोटल पोस्ट आपको मैं पहले बता चुका हूँ। अब चयन की प्रक्रिया मतलब आपको किस प्रकार से सिलेक्शन होने वाले हैं ये चीज़ हम बता दें। तो सबसे फर्स्ट आपकी एग्जाम होगी लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो फिर आपकी होगी पीटी टेस्ट और पीएसटी टेस्ट, ठीक है, यानी फिजिकल्स आपके होंगे। उसके बाद आपका परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, जिसमें आपके परीक्षा के आधार पर इसके परिणाम घोषित किए जाएंगे। और ये नया फिर डेट आते हैं, तो ये आई है आपका परीक्षा डेट। अभी परीक्षा डेट शो नहीं किया गया है, जैसे ही इसका नया अपडेट आएगा, आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो ज़रूर से ज़रूर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आगे आएंगे तो आपको दिख जाएगा कि आवेदन 22/1/2021 से शुरू है, 20/2/2021 तक शाम को 5 बजे तक चलने वाली है। टोटल पोस्ट हम बता दिए हैं कि किसमें किस पे होने वाला है, फिर हमसे बता दें। पुलिस एसआई अदर मतलब जनरल कैंडिडेट को, ठीक है, लेडी पुलिस के लिए आपको, ठीक है, पुलिस एसआई एबी के लिए आपको टोटल पोस्ट आपको बता चुके हैं। चलिए आगे की ओर जाएंगे। अब किस किस के लिए पोस्ट है क्या है ये आपको पिछले वीडियो में आगे हम बता चुके थे नोटिफिकेशन के अनुसार, और आगे चलते हैं। एज सीमा भी आपको बता चुके हैं, एज सीमा आपको 1/1/2021 के अंतर्गत 20 साल पूर्ण जाना चाहिए, नहीं तो आपको अधिकतम 27 साल होना चाहिए।
जैसे आगे आएंगे, अब बात करते हैं वेतन की। वेतन आपको लेवल टेन के अनुसार आपको मिलेगा बत्तीस हज़ार एक सौ के अंतर्गत, ठीक है, अट्ठासी हज़ार नौ सौ के अंतर्गत। शैक्षणिक योग्यता की बात कर लेते हैं। शैक्षणिक योग्यता यानी क्वालिफिकेशन स्नातक स्तरीय होना चाहिए डिग्री, आपके भारत के किसी भी बोर्ड से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, तो विश्वविद्यालय के अंतर्गत होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। स्नातक स्तरीय की डिग्री होना अनिवार्य है। चलिए अब आगे की ओर बात करते हैं। आगे की ओर बात करेंगे, सबसे पहले आपको आवेदन को बंगाली भाषा बोलने, पढ़ने और लिखने की क्षमता होना चाहिए, ठीक है। ये आपको एक यहाँ नोटिस कर दिया गया है कि अगर आपको ब-, अगर आप बंगाल के फॉर्म फिल करते हैं तो आपको बंगाली की ज्ञान होना चाहिए। ये कंपलसरी नहीं है कि आपको, अगर आप इंग्लिश भी जानते हैं तो ये आप बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन ये बंगाली अगर आप सिलेक्शन हो जाते हैं तो ये आप ऑटोमेटिक सीख जाएंगे वहाँ बोलना, ठीक है। चलिए आगे की ओर चलते हैं। आवेदन शुल्क की बात कर ले तो आवेदन शुल्क आपको अगर अन्य राज्यों से बिलोंग करते हैं तो आपको दो सौ सत्तर रुपये के चालान देना पड़ेगा। अगर आप वहाँ से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो आपको दो सौ पचास। अगर आपको अनुसूचित जाति केवल वहाँ से बिलोंग करते हैं तो आपको लग जाएगा बीस रुपये। फिर वहाँ से बिलोंग करते हैं तो आपको बीस रुपये, मतलब वेस्ट बंगाल के अदर राज्यों से लगते हैं तो आपको दो सौ पचास रुपये ही पेमेंट चार्ज देने पड़ेंगे। ये अप्लाई डेट मैंने बता दिया हूँ, कैसे अप्लाई करना है ये भी आपको यहाँ दिया गया है। मैं साइट भी बता दूंगा वेस्ट बंगाल। तो पहले आपको ऑफिशियल साइट पर जाना है, वहाँ से आपको टैब पर क्लिक करना, फिर आप पहले आपको वहाँ इसको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, न्यू रजिस्ट्रेशन, ठीक है। रजिस्ट्रेशन क्लिक करने के बाद आपको उसको रजिस्ट्रेशन करने के बाद फाइनल पूरी तरह से रजिस्ट्रेशन को फिल करके फिर आपको फॉर्म के लिए नया प्रोसेस आएगा, फिर उसमें फुल्ली डिटेल आपको डालकर फाइनल सबमिट करके प्रिंट ले लेना है। तो फ्रेंड अब चयन की प्रक्रिया मैं ऊपर ही बता चुका हूँ, पहले लिखित परीक्षा होगी, फिर फिजिकल्स होगा, फिर आपका मेरिट बनेगा। तो फ्रेंड ये डिटेल्स भी आपको एक एक चीज़ के मिलती गई। तो इसके बाद भी अगर कोई डाउट है तो आप इसमें पूछ सकते हैं। मैं आपका लिंक जो होगा पीडीएफ का वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मैं सेंड कर दिया हूँ, अगर आपको चाहिए तो आप ज्वाइन कर जाइए। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो।